हजार आठ वर्तमान शासन नायक वर्धमान महावीर स्वामी भगवान की जय जय जय। परम पूज्य प्रातः स्मरणीय संत शिरोमणि आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की जय जय जय। परम पूज्य गुणायतन प्रणेता प्रखर वक्ता भावना योग प्रवर्तक मुनि श्री प्रमाण सागर जी महाराज की जय जय जय। परम पूज्य मुनि श्री अरह सागर जी महाराज की जय जय जय। शंका समाधान के आज के इस कार्यक्रम से जुड़े सभी श्रोतागण और भक्तों का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन। इससे पहले कि हम आज के इस सत्र को प्रारंभ करें, सभी लोग आएं, अब पूज्य गुरुदेव के चरणों में नमन करें और अपने आप को दिव्य आशीर्वाद से अभिसिंचित करके मार्ग प्रशस्त करें। सभी मेरे साथ बोलें, हे स्वामी नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। आज रामगढ़ की ओर विहरमाण पूज्य गुरुदेव का मंगल प्रवास हजारीबाग के समीपवर्ती माँ विद्यवा माँ विद्यवास विंध्यवासिनी एजुके कॉलेज ऑफ एजुकेशन में हुआ था, जहाँ के डायरेक्टर श्री रवि प्रकाश जी हजारीबाग और चेयरमैन श्री अनूप कुमार जी मेहता हैं। वे लोग आज अनुपस्थित हैं, लेकिन उनकी उस उदारता के लिए मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग करतल ध्वनि से उनका अभिनंदन करें। और उनके प्रतिनिधि के रूप में यहाँ श्री विकास सिंह यादव शिक्षक हैं। हम चाहते हैं कि उनका सम्मान करके सभी गौरवान्वित हों। सम्मानकर्ता के रूप में मैं आमंत्रित करता हूं श्री संजय सेठी, संयोजक विहार संयोजक श्री रामगढ़, और श्रीमान पवन जी अजमेरा, मंत्री जैन समाज हजारीबाग। रामगढ़ से श्री राकेश जी जैन और हजारीबाग से श्री पवन अजमेरा, वे आएँ और इनका सम्मान करें। हम लोग भी करतल ध्वनि से इनके सहयोग के लिए इनकी अनुमोदना कर सकते हैं। बंधुओं, अत्यंत हर्ष का विषय है कि पूज्यपाद गुरुदेव का मंगल प्रवेश हजारीबाग, पुण्य भूमि हजारीबाग में अक्षय तृतीया के पावन पर्व तीन तारीख तीन मई को होने वाला है। हम सभी लोग इस अवसर पे पूज्य गुरुदेव की पावन जन्मभूमि पे आकर अप, अपने आप को धन्य करें और पूज्य गुरुदेव का मंगल सानिध्य प्राप्त करके अपने जीवन को कृतार्थ कर सकते हैं।
आज के इस सत्र को प्रत्यक्ष उपस्थित लोगों की शंकाओं के माध्यम से मैं प्रारंभ करना चाहता हूं। सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूँगा श्री सुभाष जी पूनम जी जैन गुणायतन।
परम श्रद्धेय मुनिद्वय के चरणों में शत शत नमन। गुरुदेव, पाप और पुण्य कर्म वर्गणाओं के माध्यम से हमारी आत्मा के साथ जुड़ते हैं। उसी प्रकार से एक भव से दूसरे भव में हमारे संस्कार भी हमारे साथ चलते हैं। गुरुदेव, उसमें भी कुछ कर्म वर्गणाओं के माध्यम से संस्कार जुड़ते हैं या उसका कुछ दूसरा तरीका होता है गुरुदेव?
देखिए, पाप और पुण्य जो हमारी आत्मा से जुड़ते हैं, ये केवल संस्कार नहीं है, ये वर्गनाओं के पुंज है। हमारी आत्मा में ऐसे परमाणुओं के पुंज अनंत अनंत जमे हुए जो अत्यंत सूक्ष्म है, जिसे आंखों से नहीं देखा जा सकता। शास्त्र की भाषा में, कर्मशास्त्रीय भाषा में उन्हें कार्मन वर्गना के रूप में जाना जाता है। वर्गना एक बड़ा टेक्निकल शब्द है, आम आदमी नहीं समझ सकता। तो मैं कहूँगा विशेष प्रकार के परमाणुओं का समूह। तो सूक्ष्म परमाणुओं के समूह हमारी चेतना में जुड़ते हैं और वे ही हमारे विभिन्न प्रकार के संस्कारों को प्रकट करते हैं और उससे प्रभावित होकर हमारी सोच, प्रवृत्ति और जीवन शैली बनती है। इसलिए ये सब चीज़ें जो हम कहते हैं, जो हम सोचते हैं या जो हम करते हैं, वो उसके संस्कार हमारी आत्मा में जमते हैं और कालांतर में वे हमारे अच्छे और बुरे व्यक्तित्व का निर्धारण करते
नमोस्तु।
योगेश वन्ना जी जैन भोपाल और आपके बाद तैयार रहें
हैं। एक मिनट, पुनः एक देख,
नमोस्तु महाराज श्री। महाराज श्री, मैंने कुरल काव्य में पढ़ा है कि क्या आत्मा का कोई अपना निजी घर नहीं है जो वह इस निकृष्ट शरीर का आश्रय लेता है। तो महाराज जी यहाँ क्या आश्रय कहने का, क्योंकि शरीर आत्मा तो जब रहेगी।
इसका आशय ये है, बहुत अच्छा है, क्या आत्मा का कोई निजी घर नहीं जो निकृष्ट शरीर का आश्रय लेता है।
जी
ये आत्मबोध जगाने की एक प्रेरणा है कि शरीर तो बार बार छीन होता है, बदलता है, सरता है।
जी
इस बार बार नष्ट होने वाले, छीन होने वाले शरीर के प्रति तुम बुद्धि क्यों रखते हो?
जी
तुम्हें अपनी बुद्धि अपनी आत्मा की तरफ रखना चाहिए, जिसका घर कभी बदलना नहीं, बदला नहीं जाता, जो स्थायी है।
जी जी नमस्ते महाराज श्री।
योगेश वन्ना जी जैन भोपाल और आपके बाद तैयार रहेंगी श्रीमती सरिता सरिता सेठी जी हजारीबाग।
नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु। पूरी भोपाल जैन समाज की महाराज बारंबार नमोस्तु। महाराज जी, दुर्जन कुर कुमार्ग रथों पर क्षोभ नहीं मुझको आवे, साम्य भाव रखूं मैं सब पर ऐसी परिणति हो पावे। धीरज रखना, संयम से रहना, प्रतिक्रिया रहित जीवन जीना, दया के भाव कभी मन से खत्म ना होना, इन सब चीज़ों को जब सब इकट्ठा करते हैं तो महाराज जी कुछ लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं। उन परिस्थितियों में महाराज जी मनोबल काफ़ी टूट जाता है। ऐसी परिस्थितियों को कैसे हैंडल करें महाराज जी के अपना संबल भी बनाए रखें और
बहुत बहुत अच्छा सवाल किया है और इस तरह की दुविधा अनेक लोगों के जीवन में आती है। दुर्जन क्रूर कुमार्ग रथों में क्षोभ नहीं मुझको आवे, ये हमारी उदात्त भावना और ऐसा होना चाहिए। आपने जो चार बातें कही, धीरज रखना, प्रतिक्रियाएं नहीं करना, और क्या बोला था दो बात?
संयम से रहना, दया के भाव कभी मन से खत्म ना होना।
संयम से रहना और दया के भाव को मन से कभी खत्म नहीं होने देना। ये सब बातें अत्यंत सहजता से जीवन में घट सकती यदि हमारी दृष्टि आध्यात्मिक हो जाए। अगर हम अध्यात्म परक दृष्टि रख करके चलते हैं तो हमारे अंदर ये सब गुण अपने आप प्रकट हो जाते हैं। हम संयम से भी रखेंगे, रहेंगे, धैर्य भी रखेंगे, दया का भाव भी हमारे अंदर होगा और हम प्रतिक्रियाओं से भी अपने आप को बचा पाएंगे। एक बात सदैव हमें स्मरण में रखना चाहिए कि दूसरा केवल निमित्त होता है। हम निमित्तों से जितने प्रभावित होते हैं हमारा जीवन उतना असंतुलित होता है, और हम उन्हें जिन्हें जितना नज़रअंदाज करते हैं हमारा जीवन उतना व्यवस्थित होता है। मेरे साथ कोई दुर्व्यवहार न करे ये मेरे हाथ में नहीं है, पर कोई मुझसे कितना भी दुर्व्यवहार करे मैं उससे अप्रभावित रहूं ये मेरे हाथ में है। हमारा धर्म हमें यही सिखाता है। आपने कहा कि इसका फायदा दूसरे लोग उठाते हैं, ये अल्पकालिक फायदा है, अंततः उनका नुकसान है। पर ऐसा, ऐसे लोगों के व्यवहार को यदि हम बर्दाश्त करते हैं, मन में क्षोभ नहीं आने देते हैं, तो ये हमारे लिए दीर्घकालिक लाभ है। समझे? उसके लिए दृष्टि रखनी चाहिए। मैंने अनेक बार ये उदाहरण सुनाया, आज के संदर्भ में पुनः सुनाता हूँ। साहू अशोक जी भारतवर्षीय दिगंबर जैन तीर्थ क्षेत्र कमेटी के अध्यक्ष भी हुआ करते थे, जैन समाज के सर्वमान्य नेता थे। उनको कोलकाता में एक बार किसी मुद्दे को लेकर कुछ लोगों ने विरोध किया और उन्हें चूड़ियाँ पहनाने की हरकत की। साहू अशोक जैन जैसे व्यक्ति के लिए कोई चूड़ी पहनाने की बात करे तो आप सोच सकते हैं कि कैसी प्रतिक्रिया हो सकती है। लेकिन साहू जी ने उफ नहीं किया। वो मीटिंग से उठ करके चले गए गाड़ी पे बैठे, रास्ते में भी उन्होंने किसी प्रकार की चर्चा नहीं की। उनके साथ के लोग, उनमें भागचंद जी पहाड़िया भी थे, उन्होंने मुझे एक बात सुनाई थी। उन्होंने कहा आज आपके साथ बहुत बुरा हुआ, हम लोगों को बड़ा दुख है कि हम इसका कुछ नहीं कर पाए। साहू जी ने जो बात कही वो उनके आध्यात्मिक दृष्टि को उजागर करती है। उन्होंने कहा मैं क्यों बोलूं, मैं तो एक ही बात सोच रहा था, मेरी निर्जरा हो रही, उनको बंद हो रहा है।
ओह, बहुत बढ़िया।
मेरी निर्जरा हो रही, उनको बंद हो रहा है, मैं कमा रहा हूं, वो गंवा रहे हैं, मेरे पाप का क्षय हो रहा है। ये अध्यात्म जिनके अंदर आ जाए वो बड़ी-बड़ी बातों को भी पचा सकता है, लेकिन जिनके अंदर धैर्य नहीं, सहनशीलता नहीं, सकारात्मकता नहीं, आध्यात्मिक दृष्टि नहीं, वो तो छोटी-छोटी बातों में उबल पड़ते हैं। फिर उसका परिणाम भी हम रोज़ देखते हैं। इसलिए इन बातों को बहुत गंभीरता से देख करके चलना चाहिए और तदनुरूप अपना जीवन बनाना चाहिए।
महाराज जी, पिछले दिनों हमारे शहर में चुनाव हुए, हमारे नए अध्यक्ष मनोज बांगा जी के लिए मैं भी आशीर्वाद चाहूँगा महाराज जी, वो भी आत्मबल और दृढ़ता बढ़े, अपनी बुद्धि विवेक से निर्णय लें।
आशीर्वाद। बहुत बढ़िया।
नमोस्तु महाराज।
श्रीमती सरिता सेठी जी और आपके बाद तैयार रहें कुमारी लब्धि हजारीबाग।
नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी। महाराज श्री, मेरा प्रश्न है व्यवहारिक जीवन से। महाराज जी, एक लड़का और लड़की का जब शादी होता है तो सारा श्रृंगार लड़की को ही किया जाता है। सिंदूर पहनना, सिंदूर लगाना, चूड़ी पहनाना, बिछिया पहनाना, माने लड़का को कुछ भी नहीं किया जाता है। देख के पता चल जाता है कि इस लड़की सुहागन है, शादी हो गया, और लड़का तो पता ही नहीं चलता है कि शादीशुदा है नहीं। और वही लड़की माने पति जिसका मर जाता है तो सारा चीज औरत का ही उतारा जाता है, सिंदूर है, बिंदी है, सब कुछ, और मर्द का कुछ भी नहीं। उस पर देख के भी नहीं पता चलता है कि ये विधुर है, इसकी औरत मर गई है। सब चीज औरत को ही ऐसा किया जाता है, क्यों?
देखिए, इसमें मुझे एक ही बात समझ में आती है कि लड़के लोग श्रृंगार के भी लायक नहीं है, लड़कियों का श्रृंगार इसीलिए किया जाता है। एक वजह तो ये दिखता है। और लड़कियां श्रृंगार करती है इसलिए कि वो उसे कोई वरने जा रहा है। कौन वरता है? वर वरता है कि वधू वरती?
बराबर।
तो उसे कोई वरने जा रहा है, तो जिसके लिए मैंने ये श्रृंगार किया वो ही नहीं, तो इसका क्या मतलब? वो खुद उतार देती थी, ये बात अलग है, आज उतारा जाता है।
पहले तो प्रेम रहता था, समर्पण रहता था। पति के वियोग के बाद ये अपने सारे सुहाग के चिन्ह को पत्नी अपने आप छोड़ देती थी कि जिसके लिए मैंने ये सब धारा, वो ही नहीं तो धिक्कार है इसको, कोई सब मेरे लिए बेकार है। और अब तो पति के जीते जी भी कुछ नहीं। पहले मांग में सिंदूर होता था, यानी सिर पर स्थान था, फिर टीकी आ गई, पाँव की बिछिया में भी अब जगह नहीं बची।
नहीं तो सब चीज औरत को क्यों?
सुनो तो मैं बोल रहा हूँ, मांग के सिंदूर से माथे की बिंदी, गले का मंगलसूत्र, ये धीरे धीरे गया, अब पाँव की बिछिया में भी जगह नहीं बची। सब बदल गया, सोच बदल गया, ये एक व्यवस्था है। फिर दूसरी बात, ये श्रृंगार करने की जो बात है, ये इसलिए कि ये गुण उनके अंदर है, समझ गए। यद्यपि पुरुषों के भी बहुत से श्रृंगार की बात होती है, लेकिन एक पहलू इसका ये भी है जो कहा जा सकता है कि स्त्रियां श्रृंगार में फपती है और पुरुष अगर श्रृंगार करे तो आडंबर दिखता है। चलो,
नमस्ते महाराज श्री।
कुमारी लब्धि जी हजारीबाग और इनके बाद तैयार रहेंगे अधिवक्ता अजय जैन हजारीबाग।
नमोस्तु महाराज जी, मेरा प्रश्न यह है कि इंडिया हमेशा डिफेंस अटैक करता है और उसमें भी बहुत सारी जानें जाती हैं, तो महाराज जी डायरेक्ट अटैक और डिफेंस अटैक में डिफरेंस क्या हुआ?
अफेंस और डिफेंस में अंतर जानती हो कि नहीं जानती?
जानती हूँ।
जब हम अफेंस के लिए अटैक करते हैं तो टारगेट है सामने वाले को मारना, और डिफेंस के लिए अपने आप को प्रोटेक्ट करना। तो मारने में हिंसा है, बचाने में नहीं। तो हम अपनी रक्षा के लिए कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? भारत की संस्कृति क्या कहती है?
डिफेंस।
आत्मरक्षा के लिए अस्त्र उठाओ, किसी को सताने के लिए नहीं। समझ गए? इसलिए भारत की संस्कृति रक्षा की संस्कृति है। हमारे यहाँ रक्षा मंत्रालय है, समझ गए? ठीक है ना? तो इसलिए दोनों में बहुत अंतर है। एक में मरते हैं और एक में मारा जाता है। कोई मरे और किसी को इरादतन हम मारे, इसमें बहुत अंतर है। तो विरोधी हिंसा है, ये विरोधी हिंसा क्षम्य है। हमारे तीर्थंकर परमात्मा ने भी युद्ध किए, बड़े-बड़े युद्ध किए। क्यों? दिग्विजय यात्राएं की। उनका उद्देश्य पूरे देश के को एक सूत्र में पिरोकर सुशासन स्थापित करने का है।
समझ गए? तो वो उद्देश्य क्या है वो देखना चाहिए उसके अनुरूप का।
नमस्ते महाराज जी।
हम्म।
श्रीमान अजय जी लाली जी जैन हजारीबाग और आपके बाद तैयार रहे माणिक जी पाटनी रामगढ़।
दोनों महाराजों के चरणों में मेरा हृदय से नमोस्तु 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 भगवान नमोस्तु। महाराज श्री, नाम जप का क्या महत्व है? नाम जप, भगवान का नाम जप, और ये अजपा जप क्या होता है? और महाराज जी, अगर बिना श्रद्धा के भी अगर नाम जपते जा रहे भगवान का, तो उससे क्या लाभ हो सकता है?
देखिए, नाम जप क्या है? भगवान का नाम लो, ये नाम जप कहलाता है। और जब हम नाम जपते रहें, जपते रहें, जपते रहें, तो इसकी एक ही भावना है कि मेरे श्वास श्वास में भगवान बस जाए, मेरे पास और कोई दूसरे का नाम ही ना आए। ये जाप है। तो जाप हमारे पाप को समाप्त करता है। जब हम किसी का नाम लेते हैं, खासकर अपने इष्ट का, आराध्य का, चाहे वो भगवान हो या गुरु, उनका नाम लेते हैं तो उससे उत्पन्न भाव विशुद्धि हमारे पापों के क्षय का कारण बनती है। इसलिए नाम जप को जपा जाता है। दूसरा सवाल आपका, अजपा जप क्या है?
अजपा जप को कैसे सिद्ध किया जाए?
अजपा जप को सिद्ध कैसे किया? पहले अजपा जप कहते किसको ये बताओ।
हाँ या हाँ, ये भी दोनों बात है जी।
पहले तो ये बताओ किसको कहते हैं, फिर सिद्ध करने की तुम क्या जानते हो?
ये मन में जो जपा जाए शायद उसी को कहते हैं अजपा जप।
ओंकार को अजपा जप कहते हैं, जिसमें ओठ का स्पंदन किए बिना सीधे अंदर ही अंदर ओम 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 करे, वो है। और कुछ लोग अजपा जप को जिह्वा के स्पंदन के बिना भी जो मानसिक जाप होता है उसे अजपा जप कहते हैं।
जी जी
समझ गए?
हम्म, हम्म।
अब रहा सवाल, बिना श्रद्धा के जाप करने का कोई अर्थ होता है क्या? नहीं। मन में श्रद्धा चाहिए, समझ गए?
जी महाराज।
श्रद्धा के काम से ही से लाभ होता है। कहते हैं राम नाम के जाप का निकला ये परिणाम, दिल में श्रद्धा चाहिए, मरा कहो या राम। समझ गए? वाल्मीकि के विषय में कहा जाता है कि वो मरा मरा कहते कहते राम राम हो गए, तो वो श्रद्धा थी। कोई भी जाप करो बिना श्रद्धा के उसका कोई अर्थ नहीं।
नमोस्तु महाराज, नमोस्तु नमोस्तु।
हम्म।
हजारीबाग के नगर गौरव 108 प्रमाण सागर जी को मेरा तीन बार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। अरे सागर जी को मेरा नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री, धन संपदा की प्राप्ति प्राप्त किए बिना नहीं हो सकता, पर हम लोगों ने इसे पुण्य का फल मान लिया है। महाराज जी, इस अवधारणा पर आपका क्या विचार है? कृपया समाधान करें।
मैंने अनेक बार इस पर बता दिया कि धन संपन्नता पुण्य का फल नहीं है, पुण्य के योग में किए गए पाप का परिणाम है।
बात को थोड़ा ठीक से समझना। मैंने अनेक बार इस विषय में मार्गदर्शन दिया। अगर धन संपन्नता पुण्य का फल है तो जितने धनी मानी हैं सबको पुण्यात्मा मानने को राजी हो आप, और जो धनहीन है उसको पापी मानने को तैयार हो?
नहीं महाराज।
क्यों नहीं हो? धन तो पुण्य का फल है। और यदि ऐसा मानोगे तो इस दुनिया में सबसे बड़े पापी कौन हो जाएगा? एक धेला भी नहीं है यहाँ तो, लेकिन नहीं। फिर महाराज किसी के पास अपार धन, किसी के पास अल्प, ये क्यों? पुण्य क्या करता है? पुण्य धन नहीं देता, पुण्य अनुकूल संयोग देता है। अच्छी बुद्धि, अच्छी लिंक, अच्छी लाइन, अच्छी गुडविल, ये पुण्य का काम है। पुण्य ने ये सब दे दिया। अब इसके बाद आप जब व्यापार करते हो तो उसमें पाप करना पड़ता है। बिना पाप के पैसा नहीं कमा सकते। ये हो सकता आप अनीति के बिना पैसा कमा लो, पर आप निष्पाप भाव से पैसा कमा ही नहीं सकते। क्यों? एक इंद्रिय से लेकर पंचेंद्रिय तक किसी न किसी प्रकार की हिंसा अथवा राग द्वेष का भाव होगा ही होगा। दुकान में बैठे बैठे पुण्य करते हो क्या? तो पुण्य के उदय में पाप करने से धन कमाया जाता है। ये गांठ में बांध लो। तो क्या करो, धन के अर्जन में कम से कम पाप हो, इसका ध्यान रखो, और अर्जित धन के उपभोग में जितना बने पुण्य का काम करो, जीवन संतुलित होगा।
नमोस्तु महाराज जी, नमस्ते।
उपस्थित हों मानिक जी पाटनी रामगढ़ और आपके बाद तैयार रहें श्री राजेश पाटौदी हजारीबाग।
नमोस्तु नमोस्तु गुरुदेव। गुरुदेव, एक तरफ निरापद संपदा है, दूसरी ओर घृणास्पद आपदा है। तो हे गुरुदेव, हम लोगों को संसार में रहते हुए क्या इन दोनों परिस्थितियों में से मुक्त हो सकते हैं? यदि हाँ तो उसका उपाय बताएं।
निरापद संपदा और दूसरी ओर
घृणास्पद आपदा, घृणास्पद आपदा,
घृणास्पद, दोनों का एक दूसरे के साथ संबंध सा नहीं बन पा रहा है। थोड़े प्रश्न को और स्पष्ट करें तो ज़्यादा अच्छा है। एक तरफ निरापद संपदा और दूसरी ओर घृणास्पद आपदा। आपदा को घृणास्पद क्यों कह रहे हैं? ठीक है ना। फिर नीचे का सवाल क्या है?
हम लोग संसार में रहते हुए इन दोनों परिस्थितियों से कैसे मुक्त हो सकते हैं?
देखिए, ये तो संसार है, दोनों चीज़ें चलेगी। रात के बाद दिन, दिन के बाद रात होगी। हम सोचे कि हमारे सामने हमेशा उजाला हो, अंधेरा कभी ना हो, तो ये संभव नहीं, ये चक्कर चलेगा। सवाल को थोड़ा बदलें। एक तरफ निरापद संपदा और दूसरी तरफ नश्वर आपदा हो, इन दोनों के मध्य हम अपने आप में कैसा संतुलन बनाएं, शायद ये ज़्यादा स्पष्ट होगा।
ये ये ऐसा ही।
ऐसा ही है? हाँ, प्रश्न भी मुझे सुधारना पड़ता है। देखिए, आपदा हो या संपदा, दोनों को नश्वर मानो। अगर तुम्हारे पास कितनी भी संपदा हो, उसे नश्वर मानोगे तो उसका अभिमान नहीं होगा। और जीवन में कितनी भी बड़ी विपदा है, उसे क्षणभंगुर मानोगे तो मन में हीनता का भाव नहीं होगा। दोनों को टेम्परेरी मान करके चलो और जीवन के क्रम को आगे बढ़ाने की कोशिश करो, केवल मजा ही मजा हो।
नमस्ते गुरुदेव।
उपस्थित हों श्री संजय जी अजमेरा, राजेश जी पाटौदी हजारीबाग।
राजेश,
परम पूज्य Muni Shri Praman SagarJi Maharaj के चरणों में कोटि नमन। परम पूज्य मुनि श्री अरस सागर जी महाराज के चरण में कोटि नमन। महाराज श्री, वर्ण संकर क्या है और इसमें क्या दोष लगता है तथा इसमें निजात कैसे पाया जा सकता है? वर्ण संकर।
देखिए, वर्ण संकर हमारे देश की एक व्यवस्था थी जब हमारी समाज व्यवस्था वर्णानुरूप थी। वर्ण हमारे यहाँ चार वर्ण बताए गए, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इनमें से एक विवाह की व्यवस्था बनाई गई थी जिसमें बताया गया था कि ब्राह्मण ब्राह्मण को ही कन्या देगा, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र से ले सकता है। क्षत्रिय ब्राह्मण को कन्या दे सकता है, लेगा तो क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र को ही लेगा। क्षत्रिय, वैश्य क्षत्रिय और ब्राह्मण को कन्या दे सकता है, लेगा, और वैश्य क्षत्रिय और ब्राह्मण को दे सकता है, लेगा तो शूद्र और वैश्य का। और शूद्रा शूद्रेण बोढव्या, ऐसी उक्ति थी। और ये व्यवस्था बताई गई थी कि प्रत्येक वर्ण को अपने वर्णानुसार ही जीविका करनी चाहिए। वर्णाश्रम के विरुद्ध जो जीविका करता है उसे राजदंड का भागीदार बताया। हालाँकि जैन धर्म में मनुष्य को जन्म से नहीं कर्म से वर्ण व्यवस्था मानी गई। जैन धर्म के अनुसार शूद्र भी व्रत को अंगीकार करके ब्राह्मण बन सकता है। शूद्रोपि सोपस्कारत्वात् बपुः शुद्ध्या तादृश की उक्ति हमारे यहाँ कही गई। ये पुरातन काल की व्यवस्था थी जिस समय चारों वर्ण के लोग अपने अपने रीति से धर्म का पालन करते थे। जैन धर्म में भी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र ये सब रहते थे। ब्राह्मणा व्रत संस्कारात, जो व्रतों से संस्कारित रहते थे वे ब्राह्मण कहलाते थे। जो पर की रक्षा में नियुक्त होते थे वे क्षत्रिय, जो व्यापार व्यवसाय करते थे वे वैश्य, तथा जो शिल्प सेवा आदि से अपनी जीविका करते थे उन्हें शूद्र कहा गया। इस वर्ण व्यवस्था के विरुद्ध विवाह आदि को वर्ण संकर कहा जाता था। और सामने वाले को अपने आचार विचार में मिला लेना उसको वर्ण लाभ कहा जाता था। वर्तमान में वर्ण व्यवस्था तो लगभग भंग सी हो गई, अब जाति व्यवस्था आ गई है और धीरे धीरे जाति व्यवस्था भी विलुप्ति के कगार पे है। लेकिन अपनी सामाजिक पहचान, धार्मिक परंपरा और सांस्कृतिक परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए इन व्यवस्थाओं का पालन करना चाहिए। इसके अनेक प्रकार के लाभ भी हैं। आजकल इन सब चीज़ों का खुलेआम उल्लंघन हो रहा है, जो आने वाले समय में हमारी सामाजिक और सांस्कृतिक पहचान को खंडित कर देगी। इससे हमें बचना चाहिए।
तो इससे निजात कैसे पाया जा सकता है? बस
निजात पाने के लिए तो देखिए वर्ण संकर से अब आज के समय में तो जो व्यवस्थाएं लोग बता रहे हैं और केवल मानवता की बात कर रहे हैं, तो आज के सारे पैरोकार तो इनके विरोधी हैं। वे कहते हैं ये सब कुछ होता नहीं है, इन सब चीज़ों को छोड़ो। तो मैं तो एक ही बात कहूँगा, हम भारत की मूलभूत सांस्कृतिक परंपरा को पहचानें, सांस्कृतिक निष्ठा को जगाएं और उसी अनुरूप काम करें। कोई भी वर्ण न उच्च है न ही नीच, व्यवस्थाएं अलग-अलग है, वर्णानुरूप कर्म लोग करें तो सब व्यवस्था अच्छी हो।
नमोस्तु महाश्री।
उपस्थित हों श्रीमान संजय जी अजमेरा हजारीबाग और आपके बाद तैयार रहें व्रती श्राविका श्रीमती चंद्रकला जी पाटनी रांची।
नमोस्तु महाराज। मेरा जो प्रश्न है, जो प्रैक्टिकल लाइफ में हम लोग देख रहे हैं उसी से रिलेटेड कोई प्रश्न है महाराज। कभी समाज में किसी का डेथ हो जाता है तो हमारे यहाँ एक परंपरा है कि तिया होता है और तिया में सभी लोग मंदिर जाते हैं, अदर कास्ट के लोग भी उसमें मंदिर आते हैं और चटाई बिछता है, दरी बिछता है और जाप होता है, शांति पाठ होता है। अधिकांश देखा गया समाज में क्या होता है कि शांति पाठ इधर चल रहा है, इधर में कोई लोग आ गया तो दरी में मत बैठो, गद्दा उसमें चटाई में बैठो, चटाई में मत बैठो, दरी में बैठो। तो मेरा ये समझ में नहीं आ रहा है कि चटाई का इंपॉर्टेंस है कि शांति पाठ का इंपॉर्टेंस है। और बड़ा अटपटा लगता है जब समाज के अंदर कास्ट के लोग भी वहाँ बैठे रहते हैं तो बड़ा अटपटा सा लगता है कि कहाँ जा रहे हैं, क्या हो रहा है। ये, ये बहुत से शहर में हम देखे मैडम से।
ओ वो वो देखो, इसमें कुछ भी ऐसी अटपटी बात नहीं है, थोड़ी सी बात को समझना है।
ओम।
सबसे पहले ये तिया का जो दस्तूर होता है वो क्यों होता है?
किसी कहाँ के यहाँ वियोग हुआ, स्वाभाविक तौर पर उनका मन आहत होता है, मन दुखी होता है। तो दो दिन तक तो लोग कुछ नहीं कहते हैं, तीसरे दिन समाज के पंच उनके घर जाते हैं, घर जा कर के उनको मंदिर लेके आते हैं, मंदिर में बैठ करके शांति की कामना, शांति की प्रार्थना, शांति की पाठ और मन को सांत्वना देते हैं। फिर जा कर के उसका प्रतिष्ठान खुलवाते हैं कि भैया अब जो होना था सो हो गया, आना जाना लगा हुआ है, जन्म मरण से कोई किसी को रोक नहीं सकता, अब अपने दैनिक जीवन में धीरे धीरे सामान हो। तो ये तीसरे दिन प्रतिष्ठान खुलता और बारहवें दिन शोक उठता। बारह दिन के बाद तेरहवीं होती और तेरहवीं में वो भगवान की पूजा आराधना करता, विधान करता और उसके बाद उसका शोक उठ जाता, ताकि वो व्यक्ति अब सामान्य जीवन जी सके और परिवार में आए हुए इस वज्राघात को सह सके। इसके पीछे इस प्रकार की सद्भावना है। ये एक बहुत व्यवहारिक बात है और परस्पर में मिलनसारता, वात्सल्य और परस्परता जैसे गुणों को बढ़ाने वाला है कि किसी के ऊपर विपत्ति आई तो हम तुम्हारे साथ हैं। तो ये की बैठक का मूल अर्थ ये है। आज के समय में लोग केवल चेहरा दिखाने के लिए चले जाते हैं। अब चूंकि हमारे यहाँ सूतक है, था में मंदिर के उपकरण का स्पर्श उस परिवार को नहीं करना चाहिए जिसके यहाँ सूतक है। चटाई चूंकि लकड़ी की होती है इसलिए चटाई के स्पर्श करने में कोई दोष नहीं, पर दरी आदि जो होती हैं वो वस्त्र के हैं, तंतु के हैं, उसका स्पर्श करने में वो अशुद्ध हो जाता है। तो उनको दरी पर बैठने के लिए इसलिए मना किया जा रहा है, दरी मत छुओ, क्योंकि तुम अभी शोकग्रस्त हो, सूतकग्रस्त हो। सूतक अवस्था में अभी तुम्हें मंदिर के उपकरण का स्पर्श नहीं करना। अब नई पीढ़ी के लोग जानते नहीं है सब। अब नई पीढ़ी के क्या तुम जैसे लोग भी शायद नहीं जानते होंगे, है ना। तो इस चीज़ों को जानो, समझो, फिर उसकी वजह को समझो। तो वो कोई उसको अछूत मानकर नहीं, पर अभी बारह दिन का तुम्हारे यहाँ शोक है, अभी सूतक है, तो मंदिर के किसी उपकरण का स्पर्श नहीं करना है। मंदिर लाया गया कि भगवान का नाम लो, आगे बढ़ो, ये एक व्यवस्था है। समझ गए?
नमस्ते।
श्रीमती चंद्रकला जी पाटनी रांची, और आपके बाद तैयार रहें कुमार संस्कार जैन बनगांव।
मेरी तरफ से जगत के सब जीवों की तरफ से दोनों मुनि राजों के चरणों में नमोस्तु। महाराज श्री, हम कितना जिए ये हमारे लिए, हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण नहीं है। हम किस भाव दशा को लेकर के जिए ये हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण है। तो हम किस भाव दशा को लेकर के जिए?
बहुत अच्छी बात। हम कितना जिए ये महत्वपूर्ण नहीं है, कैसे जिए ये महत्वपूर्ण है। आपने पूछा हम कैसे जिए, बस एक लाइन में बोल सकता हूँ। जीने के तो तरीके रोज मैं वही बोलता हूँ, मेरा रोज का प्रवचन ही जीने के तरीके से जुड़ा होता है। फिर भी आपने पूछा है कि हम कैसे जिएं, तो एक ही उत्तर है, बड़े एक लाइन का बहुत संक्षिप्त उत्तर पर काम का, खुश रह सकें, खुश रख सकें, ऐसा जीवन जिए। एक लाइन में जीवन का सार है, खुद खुश रहो और सामने वाले को खुश रख सको। बहुत कठिन है, इसके लिए चार बातें आनी पड़ेगी, तब तुम खुश रहोगे और तभी तुम खुश रख सकोगे। समझ गए? चार बातें मैं आपको बता रहा हूं जो पूरे जीवन को खुश रखने और खुश रहने और खुश रखने में मददगार बनेगी। पहली बात, सकारात्मक सोचो। आप अपनी सोच को सकारात्मक बनाकर रखोगे, चीज़ें आपके ऊपर हावी नहीं होगी। दूसरी बात, प्रतिक्रियाओं से बचो। जितना बन सके अपने अंदर प्रतिक्रियाओं से बचो। तीसरी बात, संतोष को अपने जीवन का आदर्श बनाओ। और चौथी बात, जितना में बन, बन सके संयम का रास्ता अपनाओ। आप खुद खुश रहोगे, सामने वाले को खुश रखने में समर्थ हो सकोगे।
कुमार संस्कार जैन बनगांव और आपके बाद तैयार रहें श्री सुबोध जी सेठी हजारीबाग।
नमोस्तु गुरुदेव। गुरुदेव, हम सत्य को जानते हैं पर सत्य को स्वीकार क्यों नहीं करना चाहते?
सत्य को जानते हैं पर सत्य को स्वीकार क्यों नहीं कर पाते? इसलिए कि हम सत्य को जानते हैं, मानते नहीं हैं। जिस दिन मानने लगे उस दिन स्वीकार हो जाएगा। लोग सत्य को अच्छा जानते हैं, लेकिन अंदर विश्वास असत्य पर टिका हुआ है। सोचते हैं इसके बिना मेरा काम नहीं चलेगा, इसलिए असत्य की ओर लुढ़क जाते हैं। जिस दिन ये धारणा बन जाए कि मैं सत्य को जानता हूं तो केवल सत्य को जीऊंगा और सत्य के ही रास्ते पर चलूंगा, तो कहीं कठिनाई नहीं हो।
नमस्ते।
उपस्थित हों श्री सुबोध जी सेठी हजारीबाग और आपके बाद तैयार रहें रीना संजय जी जैन गुणायतन।
जब से गुरुवर परमान सागर जी को देखा है, गजब की आभा झलक रही है। गुरुवर जिनके विद्यासागर स्वयं विद्या की बूंदें झलक रही है। महाराज श्री, आपके दर्शन मात्र से शंका का समाधान हो जाता है। फिर भी एक तत्क्षण का वर्तमान का एक प्रश्न है मेरा। आज आपका बिहार बही से संत पीटन स्कूल के लिए हुआ था। सारी व्यवस्था अनुकूलित थी और एकाएक आपने बिहार को स्थगित किया। उसके पूर्व अनुमान नहीं था कि आज ऐसी बारिश होगी और ऐसे ही आंधी आएगी। क्या यह देव संयोग है या पूर्वानुमान है?
देखो भैया, न तो कोई पूर्वानुमान है, न देव संयोग है, ये एक मंत्र का फल है। जो होता है अच्छे के लिए हो। समझ गए? मैं तो हमेशा बोलता हूँ, बिहार तो करना था, ये लोग देखने के लिए गए, परीक्षाएँ चल रही है, आगे का स्थान इनको सुलभ नहीं हुआ, ये लोग परेशान हो रहे थे। हमने कहा मत हो परेशान, आज शाम को नहीं करेंगे, कल सवेरे करेंगे, हमारे पास मार्जिन है, ये बढ़िया स्थान है, यहाँ रहो। कुछ लोगों को लगा आज इतने दिनों में सम्मेद शिखर से निकलने के बाद यहाँ तक की यात्रा में पहला टाइम है जो मेरा एक टाइम का बिहार रुका, लेकिन लोगों को लगा, पर जो शाम का मौसम ने अपना रंग दिखाया, सब ये कहने लगे महाराज अच्छा ही हुआ आपका बिहार नहीं हुआ। तो मैं तो यही मानता हूँ, जो होता है वो अच्छे के लिए होता है, इसलिए जो घटे उसे स्वीकार लो और मजे में रहो।
नमोस्तु गुरु, नमोस्तु।
श्रीमती रीना संजय जी जैन गुणायतन और आपके बाद तैयार रहेंगी श्रीमती सरला जी सेठी रामगढ़।
द्वय मुनिराजों के चरणों में बारंबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। ऐसा कहते हैं कि सौंदर्य व्यक्ति का बाहरी रूप है, लेकिन व्यक्ति का आंतरिक रूप दिखाई नहीं देता, फिर भी लोग बाहरी रूप पर ही मुग्ध होते हैं, ऐसा क्यों?
देखो, बाहरी रूप पर वही मुग्ध होते हैं जिन्हें आंतरिक रूप का पता नहीं चलता। जो आंतरिक रूप को पहचानते हैं वो बाहरी रूप में मुग्ध नहीं होते। ये दुनिया है जिसकी दृष्टि केवल चर्म पर होती है, वो बाहर के सौंदर्य की तरफ आकर्षित होती है। जो जीवन के मर्म को पहचान लेते हैं वो अंदर के अलौकिक सौंदर्य को पहचानते हैं। तो हमारी दृष्टि सदैव अंदर के सौंदर्य की तरफ होनी चाहिए।
नमोस्तु गुरुदेव।
श्रीमती सरला जी सेठी रामगढ़ और आपके बाद तैयार रहें श्रीमान अजय गुप्ता हजारीबाग।
नमोस्तु महाराज श्री, नमोस्तु नमोस्तु। भक्ति में शक्ति होती है मगर किसी में शक्ति नहीं है, मतलब वो अस्वस्थ है, तो भक्ति कैसे करें?
भक्ति में शक्ति होती है और शक्ति नहीं है तो भक्ति कैसे करें? बस मन में एक ही भाव जगाओ, तन अशक्त है मन नहीं। समझ गए? प्रभु चरणों तक हम अपने पांवों से न जा पाएं, कोई चिंता नहीं, प्रभु को अपने हृदय में बसा लो, कहीं जाने की जरूरत ही नहीं।
मन में भाव होना चाहिए। आप अशक्त हो वो अर्थपूर्ण नहीं है, आपकी भावना कैसी ये अर्थपूर्ण है। यदि श्रद्धा से भरा व्यक्ति हो तो अबोध बच्चा भी वह लाभ ले सकता है जो पढ़े लिखे लोग भी नहीं ले पाते। तो अपने अंदर की शक्ति को सदैव साथ रख करके चले, जिससे हम वह पा सकें जिसके हम अधिकारी हैं। और एक बात और बोलता हूँ, भक्ति में शक्ति है, ये सार्वकालिक नियम है। और भक्ति की जो शक्ति है वो तन की नहीं है, वो मन की शक्ति है। यदि तुम्हारे हृदय में भक्ति होगी, अपने आप को अशक्त महसूस करोगे ही नहीं। एक बुढ़िया थी, उसके अंदर बड़ी भक्ति थी और उसकी दिली इच्छा थी कि मुझे एक मंदिर बनाना है, मंदिर बनाना है। फटेहाल बुढ़िया और मंदिर बनाने की धुन। एक दिन एक युवक ने उससे पूछा, अम्मा तुम मंदिर बनाने का फैसला ले रही हो, मंदिर बनाने की बात करती हो, तो मंदिर कैसे बनाओगे, तुम्हारे पास क्या है? बुढ़िया अपने जेब में हाथ रखी रही, जैसे कुछ बहुत कुछ है उसके पास, उसे दबाए हुए। सामने वाले को और बड़ा आश्चर्य हुआ, उसने जोर दे करके बोला, तुम्हारे जेब में क्या हो तो निकालो। बुढ़िया ने बहुत मुश्किल से जेब में हाथ डाला, निकाला, बोला हाथ करो। हाथ किया, सामने वाले ने हाथ किया, खोल के देखा तो दो पैसे थे, मात्र दो पैसे थे। युवक हंसा, अरे अम्मा तुम्हारे पास तो मात्र दो पैसे हैं, तो मंदिर कैसे बनाओगे? अरे अम्मा तुम मंदिर कैसे बनाओगे, तुम्हारे पास तो मात्र दो पैसे हैं। उस बुढ़िया ने कहा, किसने कहा मेरे पास दो पैसे हैं? किसने कहा मेरे पास दो पैसे? ना ना ना, मेरे पास केवल दो पैसे नहीं हैं, मेरे पास इन दो पैसों के साथ मेरा भगवान है, मंदिर बनेगा। मेरा, मेरा भगवान है, मंदिर बनेगा। और कहते हैं अपनी इसी श्रद्धा के बलबूते उसने मंदिर बना दिया। ये एक उदाहरण है। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारी जब भावना प्रबल होती है, श्रद्धा प्रगाढ़ होती है, तो सारी बाधाएं अपने आप पार होती है।
नमोस्तु महाराज नमो।
उपस्थित हों श्रीमान अजय गुप्ता हजारीबाग, और आपके बाद तैयार रहें तपन जी गुणायतन।
गुरुदेव के चरणों में नमस्तु।
नमस्तु। गृहस्थ जीवन में मैं आपके साथ रहा, हम यहीं रह गए, आप कहाँ पहुँच गए। हम लोगों को भी आशीर्वाद दे कि अपना कल्याण कर सके।
कोई बात नहीं, चिंता नहीं है, अभी भी गुंजाइश है, चलो तो। तुम रह नहीं गए, रुक गए हो, चलोगे तो अभी भी पहुँच जाओगे, मुझसे भी आगे निकल सकते हो। और हम लोग तो यही चाहते सब चलो और हमसे आगे चलो, बहुत अच्छी बात है। कम से कम इस बात का एहसास तो हो रहा है। व्यक्ति जब जागे तभी सवेरा है। एक बात अपने हृदय में बिठा के रख लेनी चाहिए कि जब तक हम परमार्थ की ओर नहीं लगते अपने जीवन का उद्धार नहीं हो सकता। आज लगे तो कल लगे तो, ये मत सोचो कि आज मैं गृहस्थी में फंस गया तो मेरा क्या होगा। हमारे परमात्मा ने पहले गृहस्थी बसाई, फिर संन्यास लिया है, हमारा हो सकता है। अजय, अभी भी अवसर है।
नमस्ते गुरुदेव।
तपन जी गुणायतन से, और आपके बाद तैयार रहेंगे श्रीमान धीरेन्द्र जी सेठी, अध्यक्ष हजारीबाग जैन समाज।
नमस्ते गुरुदेव, नमस्ते। मेरे आज कहने का प्रश्न है कि परिवार का,
फिर से बोलो,
गुरुदेव आज कहने का प्रश्न है कि परिवार का मोह क्यों होता है इसे?
परिवार का मोह क्यों होता है? बहुत अच्छा सवाल। एक बार तो मैं चाहूँगा इस तपन भाई का आप लोग जोरदार करता ध्वनि से सम्मान करें। ये एक बहुत अच्छा आर्टिस्ट है और आज इन दिनों गुणायतन में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। इनके हाथ में वो खूबी है कि पत्थर को मोम बना दे, बहुत सुंदर काम कर रहे हैं। आपने पूछा है परिवार का मोह क्यों होता है? ये हमारे जन्म जन्मांतरों के संस्कारों का फल है। परिवार है, जन्मता है, खून का रिश्ता होता है और हमारे साथ संस्कार जुड़ते हैं। तो संस्कार जुड़ते हैं तो परिवार के प्रति मोह जग जाता है। तो फिर महाराज क्या करे, परिवार को छोड़ दें? नहीं, परिवार से प्रेम रखो, मोह नहीं। प्रेम और मोह में मौलिक अंतर है। प्रेम क्या है, मोह क्या है, बहुत बारीक अंतर है। किसी के साथ घुल मिल के रहना, एक दूसरे के पूरक और प्रेरक बनना, एक दूसरे का साथ निभाना, ये प्रेम है। पर एक दूसरे के बिना रह नहीं पाना, ये मोह है।
आप घर परिवार में रहो, परिवार के साथ रहो, अपना कर्तव्य का निर्वाह करो, ये मान करके चलो हूँ परिवार में ज़रूर, पर हूँ तो अकेला ही, आया हूँ अकेला, जाना भी अकेला है, ये बीच का मेला है। ठीक है, मुझे अपना दायित्व तो पूरा करना है, जब समय आएगा मुझे भी सबको छोड़ करके जाना पड़ेगा। ये सोच जिसके अंदर होती है वह परिवार में रहता है, अपने कर्तव्य का पालन करता है, पर उलझता नहीं है। और दूसरे प्रकृति के लोग परिवार में रहते नहीं, परिवार में जकड़े रहते हैं, उलझ कर रह जाते हैं, और फिर कुछ अघट घटता है तो पूरी ज़िंदगी छाती कूट के रह जाते हैं। वो चीज़ें ठीक नहीं हैं। हमारे हृदय में प्रेम भाव रहे, मोह भाव नहीं।
नमस्ते गुरुदेव।
श्रीमान धीरेन्द्र जी सेठी, हजारीबाग जैन समाज अध्यक्ष, और आपके बाद तैयार रहें श्रीमान टीपू जी सेठी, हजारीबाग।
हजारीबाग जैन समाज की ओर से त्रिबार नमोस्तु। गुरुदेव, एक कोटेशन अभी हम यहाँ बाहर में पढ़ा, विनोबा भावे जी का है। मनुष्य ज्ञान में जितना घुल जाता है उतना ही कर्म करने लगता है। इसका आप पूरा सारांश समझना चाहते हैं।
मनुष्य ज्ञान में जितना घुल जाता है
घुल जाता है उतना ही वो कर्म से फिर प्रभावित होता है।
देखिए, उनका जो आशय है वो इस अर्थ में है कि ज्ञान ही मनुष्य को वास्तविक अर्थ में क्रियाशील बनाता है। हम चाहे लौकिक कर्म की बात करें या पारमार्थिक कर्म की बात करें, एक व्यक्ति है जो ज्ञान संपन्न है और एक व्यक्ति है जो ज्ञान शून्य है। हम किसी बात को जानने के बाद किसी कार्य में आगे बढ़ते हैं तो हमारा उत्साह अलग होता है और उपलब्धि भी अलग होती है। और किसी क्षेत्र में आधी अधूरी जानकारी के साथ हम आगे बढ़ते हैं तो हमारा न तो उत्साह रहता है न उपलब्धि होती है, हम उसको ठीक तरीके से कर नहीं पाते। तो जो काम हम ज्ञान के साथ करते हैं वही सच्चा अंजाम देता है। इसलिए वो वाक्य बहुत अच्छी बात है, कहीं ज्ञान में घुलने वाला व्यक्ति ही वास्तविक कर्म करता है। ये ठीक है।
एक जिज्ञासा और है गुरुदेव,
हम्म।
हमने कई ग्रंथों का अध्ययन किया, स्थूल में सभी ग्रंथों का सारांश राग और द्वेष से हटने की बात कही जाती है। हम अपने संदर्भ में कहेंगे कि हमको इसको मंद करने का पुरुषार्थ होना चाहिए, लेकिन वो हम मंद कर नहीं पाते हैं। इसका क्या कारण है या इसके लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, राग द्वेष को मंद करने का एक ही तरीका है। संसार, शरीर और भोगों की असारता का बार-बार चिंतन करें।
हमारे हृदय में जब तक वैराग्य की उपलब्धि नहीं होगी, अभिव्यक्ति नहीं होगी, हमारा राग द्वेष मोह कम नहीं होगा। ज़्यादातर लोग तो उसी राग द्वेष मोह को बढ़ाने में लगे हुए। जीवन की वास्तविकता समझने के बाद चीज़ों के प्रति वैसा आकर्षण होता ही नहीं जैसा हम सोचते हैं। तो उसके लिए सतत प्रयत्नशील रहें। बार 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 एक ही बात का विचार करने से हमें समझ में आता है ये सब निरर्थक है, ये व्यर्थ है, ये बेकार है, मेरे साथ है, मेरे नहीं है। इतनी समझ अंदर विकसित हो तो धीरे धीरे मंद हो। और इसके लिए बार बार वैसी भावना भी बनी होगी। जो ज्ञान हमने पाया है, सीखा है, वही हमें समाधान देता है। तो जब हम बार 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 उसे दोहराएंगे तो अंदर का राग द्वेष मोह बंद होगा, मंद होगा। लेकिन हम अगर उसका उपयोग नहीं करेंगे तो और अधिक बढ़ेगा।
नमोस्तु गुरुदेव।
श्रीमान टीपू जी सेठी हजारीबाग, और आपकी बात तैयार रहें श्रीमान सुनील जी अजमेरा हजारीबाग।
शंका ऐसा है कि आज के संदर्भ में प्राय ये देखा गया है, एक परिपाटी चल रखी है ऐसे यूज एंड थ्रो, काम लो और बाहर फेंको, पेपर प्लेट हो, कप हो या सांसारिक जीवन में हो। तो मन में ये शंका है कि क्या ये उचित है या इसमें कुछ सुधार की गुंजाइश है।
ये सब कंज्यूमरिज्म का प्रभाव है। यूज एंड थ्रो, काम लो और फेंको, तिरस्कार करो। भारत की संस्कृति ये कभी नहीं कहती। अगर मनुष्य की संवेदना प्रबल हो तो वो काम लो और फेंको की जगह काम लो और काम करो, काम में आओ की भाषा बोलेगा। लेकिन आज लोगों के साथ ऐसा ही हो गया। कदाचित चीजों के साथ ऐसा हो तो फिर भी चलेगा, लेकिन यही बात जब व्यक्तियों के साथ हो जाती है तो बहुत ही चिंताजनक बन जाती है। आज के संदर्भ में ये पंक्तियां बहुत प्रासंगिक है। काली कुरूप निरर्थक पड़ी सी दिया सलाई की एक सीख जलते दीप के प्रकाश में देखा, सुंदर सज्जित कक्ष के द्वार पर पड़ी है। काली कुरूप निरर्थक पड़ी सी दिया सलाई की एक सीख सुंदर सज्जित कक्ष के द्वार पर देखा, दरवाजे पर निरर्थक पड़ी है। सोचा किसी ने दिया जलाकर इसे फेंका होगा कि ये यहाँ आ गिरी। सोचा किसी ने दिया जलाकर इसे फेंका होगा कि ये यहाँ आ गिरी। मैंने उसे उठाया कि एक मध्यम पर बेदती सी कराह मेरे कानों में पड़ी। मैंने उसे उठाया कि एक मध्यम पर बेधती सी कराह मेरे कानों में पड़ा पड़ी। मैंने पूछा, क्यों, क्या बात है? बात कुछ नहीं, बात कुछ नहीं, इस भुवन में केवल सौंदर्य और उपयोगिता के लिए ही स्थान है। इस भुवन में केवल सौंदर्य और उपयोगिता के लिए ही स्थान है। कभी मुझमें भी ये गुण थे तो मेरे लिए भी यहाँ स्थान था। कभी मुझमें भी ये गुण थे तो मेरे लिए भी यहाँ स्थान था। अब मेरा सौंदर्य और मेरी शक्ति मुझे घिस रगड़ कर अपहरण की जा चुकी है। अब मेरे, मेरा सौंदर्य और मेरी शक्ति मुझे घिस रगड़ कर अपहरण की जा चुकी है। इसलिए हर एक की उंगलियां मुझे दूर से दूर फेंक देने को मचमचाती है। तो ये दूर से दूर फेंक देने को मचमचाने की जो बात है, ये मनुष्य के हृदय में होने वाली, बढ़ने वाली संवेदनहीनता का द्योतक है। हमारे यहाँ तो ये कहा गया है और हम उस परंपरा में पलने वाले लोग हैं कि एक फटे कपड़े को भी घर में सलीके से रखा जाता था कि कुछ नहीं तो फर्श पोंछने के काम में आएगा। हम किसी को निरर्थक नहीं समझते थे, लेकिन आज की इस उपभोक्तावादी सोच ने हम सबको ही निरर्थक बना दिया और इसलिए यूज एंड थ्रो जैसा कल्चर तेजी से विकसित हो रहा है।
नमोस्तु, नमोस्तु महाराज।
उपस्थित हों श्रीमान सुनील जी अजमेरा हजारीबाग, और आपके बाद तैयार रहेंगी श्रीमती खुशबू जी चूड़ीवाल रामगढ़।
द्वय मुनि राजों के चरणों में दिगंबर जैन पंचायत हजारीबाग का नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री, मेरे मन में बहुत दिन से ये चिंतन चल रहा है कि हम लोग समेत शिखर की तलेटी में रहते हैं, जैसा लोग बोलते हैं कि हम लोग समेत शिखर की तलेटी में रहते हैं, और हम लोगों को बिना पुरुषार्थ के साधु संतों का समागम मिलता रहता है। तो अभी भी जैसे आपका विहार चल रहा है और बिना हमारे पुरुषार्थ के महाराज जी का हजारीबाग में लाभ मिलेगा, तो हम लोगों को कौन सा पुण्य है ऐसा महाराज जी, और आगे भविष्य में ये हम लोग के साथ बना रहे, उसके लिए हमारे समाज को क्या-क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए?
ये बात तो सही है, कुछ लोग ऐसी जगह बस जाते हैं जहाँ साधु न भी चाहे तो आना पड़ता है।
नमस्ते।
और इस अर्थ में तो इस बार हजारीबाग वाले भाग्यशाली हैं। गया कोडरमा बाईपास हो गया, हजारीबाग नहीं हो पाया। अगर कोई ऐसा होता तो शायद ये भी हो सकता है। देखिए, साधुओं का हमारे नगर में आना ये भाग्य है, सौभाग्य है, पर साधु संतों को नगर में लाना महापुरुषार्थ है। साधु विहार करते हुए आए, उनका लाभ उठाओ, ये तुम्हारे लिए भाग्य है। लेकिन साधु को विहार करा कर लाओ और महाभाग्य। ये पुरुषार्थ अभी रामगढ़ वाले कर रहे हैं, सदल बल चल रहे हैं। रास्ते में जो लोग सेवा पूरी कर रहे हैं, भले वो रामगढ़ के नहीं हैं, तो भी ये पूरा लाभ उठा रहे हैं। ये सबसे बड़ा लाभ है। लेकर आओ, नहीं कोई बात नहीं है, लेकर नहीं आए, कोई एक, एक के लिए निकलती है गंगा, अनेकों को लाभ मिलता है। लेकर नहीं आए तो चलो आ गए तो लाभ उठाओ। तो साधु के आने पर लाभ उठाना भाग्य है, और साधु के आने पर भी सोए रहना महादुर्भाग्य है। कई तो ऐसे भी होते हैं, उनको पता तब लगता है जब महाराज सौ किलोमीटर आगे चले जाते कि महाराज आए थे। तो अपनी चेतना को जगा करके हमें चलना चाहिए और जीवन की दिशा को तय करना चाहिए। हजारीबाग वाले या पूरे इस इलाके के लोग इस अर्थ में महान भाग्यशाली हैं कि आपके यहाँ साधुओं को लाना नहीं पड़ता, साधु खुद आते हैं। हालांकि मेरे साथ अपवाद है, हमारे लिए चार बरस पापड़ बेले आप लोग, सब आना हुआ, ये योग है। लेकिन फिर भी ये लाभ उठाने का प्रयास पुरुषार्थ हमेशा करना चाहिए। साधु संतों को तो सानिध्य पाने का केवल बहाना ढूंढना चाहिए। कोई अवसर मिले और हम उसका लाभ उठाएं, भले वो एक दिन का एक पल का हो, वो भी हमारे लिए लाभकारी।
नमोस्तु महाराज।
श्रीमती खुशबू जी चूड़ीवाल, रामगढ़।
नमोस्तु महाराज श्री। महाराज श्री, हम लोगों को एक बहुत ही अच्छा जीवन मिला है, लेकिन हम लोग अपने इस जीवन का सदुपयोग करने के बजाय इसको हम दूसरों की निंदा, नफरत और कमियां को निकालने में व्यतीत कर देते हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए?
एक कहानी सुना देता हूँ। एक बंदर था। बंदर को एक जगह एक पोटली मिल गई। लाल लाल पोटली थी। वो कुछ खाने की वस्तु समझा, उसे उठाकर लेकर पेड़ में चढ़ गया। पोटली खोली, उसमें हीरे के कण थे, हीरे के नगीने थे। उठाया, मुंह में डाला, कोई स्वाद नहीं, नीचे फेंक दिया। दूसरा उठाया, फिर कोई स्वाद नहीं, नीचे डाल दिया। तीसरा किया, फिर हीरे को बड़ा बुरा लगा कि मुझे लोग जो नगीने की तरह जड़कर माथे पे लगाते हैं और ये मुझे फेंक रहा है। तो धरती ने हीरे को समझाया, भैया क्या करोगे, ऐसे अपात्र के हाथ में जाओगे तो यही हाल होगा। समझ गए? तो ये हीरे की पोटली मिली है, पर बंदर को पता नहीं कि ये हीरे का मोल क्या है। काश जोहरी जैसी परख उस ही बंदर को हो जाए तो उसका जीवन धन्य हो जाए। सब अपने एक एक नगीने को व्यर्थ करते जा रहे हो। संभलो, जब जागो तभी सवेरा। इस प्रकार आज के इस सत्र को परम पूज्य गुरुदेव के चरणों में आने वाले दिनों में अक्षय तृतीया है, 3 तारीख को अक्षय तृतीया पड़ेगी। और अक्षय तृतीया का हाँ 2 अक्षय तृतीया है, चलो अच्छी बात है, 2 दिन मना लो, अच्छा है।
नमोस्तु महाराज श्री।
तो ये 3 और 4 तारीख को अक्षय तृतीया बता रहे हैं, उस अक्षय तृतीया का सभी लाभ लेंगे। और ये सुयोग अभी जैसा बताया गया है हजारीबाग के लोगों को मिलने जा रहा है। आप सब उसका लाभ उठाएं और अपने जीवन को धन्य करें। बोलिए परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।
जय। परम पूज्य मुनि श्री प्रमाण सागर जी महाराज की जय। परम पूज्य मुनि श्री अभय सागर जी महाराज की जय।
ओम।